अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा Quickbooks online का 4th Lecture है। इसमें हम कुछ एडवांस सेटिंग और फीचर्स को देखेंगे। सबसे पहले आपने quickbooks online में लॉगिन हो जाना है। उसके बाद ये राइट साइड पे टॉप पे जो गियर का बटन है, इस पर एक दफ़ा क्लिक करना है। Your company में जाके अकाउंट्स एंड सेटिंग, इस पर एक दफ़ा क्लिक कर देंगे। जो है हम इस पर क्लिक करेंगे, अकाउंट्स एंड सेटिंग की विंडो ओपन हो जाएगी। इसमें आपने जाना है एडवांस टैब में, एक दफ़ा क्लिक करना है। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे आ रहा है अकाउंट्स का ऑप्शन। इसमें जो अपना अकाउंटिंग का फाइनेंशियल पीरियड है, जो कंपनीज में जुलाई टू जून होता है, जनवरी से लेकर दिसंबर तक का होता है। इसमें हम अपने फाइनेंशियल पीरियड को जुलाई टू जून करेंगे। इसके लिए सबसे पहले देखिए राइट साइड पे जहाँ पे एडिट का ऑप्शन है, उस पर एक दफ़ा क्लिक करेंगे। उसमें फर्स्ट मंथ और फाइनेंशियल ईयर, इसमें यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे जुलाई को। उसके बाद इसमें हमारे पास सेकंड ऑप्शन आ रहा है first month of the tax year. जो मैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन मेनू पे लिस्ट पे एक दफ़ा क्लिक करता हूँ, उसमें दो ऑप्शन हमारे सामने आ जाएंगे, जनवरी या same as financial year. Same as financial year पे एक दफ़ा क्लिक कर देंगे हम लोग, क्योंकि टैक्स ईयर सेम ही है हमारा। उसके बाद इसमें थर्ड ऑप्शन आ रहा है मेथड, अकाउंटिंग मेथड। हमारे पास एक्रूअल बेसिस होता है ज़्यादातर, तो इसमें हम एक्रूअल बेसिस सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्लोज द बुक्स, यानी कि आपकी अकाउंटिंग जो पीरियड है वो कब क्लोज होता है, उसको एक दफ़ा एक्टिव करके यहाँ से हम, हम डेट सेलेक्ट कर लेंगे। कोई भी क्लोजिंग जो पीरियड है जून होता है, तो जून से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। 30 जून की डेट को हम सिलेक्ट करके और सेव बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है कंपनी टाइप। यहाँ पे हमारे पास मुख्तलिफ ऑप्शन अवेलेबल है। सोल प्रोपराइटर भी होगा, पार्टनरशिप और लिमिटेड कंपनी और मुख्तलिफ हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल है। हम फ़िलहाल सोल प्रोप्राइटरशिप को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। अब आपकी जो भी कंपनी टाइप होगी आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा और सेव बटन पे क्लिक कर देंगे। थर्ड जो ऑप्शन है हमारे पास चार्ट ऑफ अकाउंट्स का है। जब भी आप कोई अकाउंट क्रिएट करते हो तो हर अकाउंट का एक रेफरेंस नंबर होता है। उस रेफरेंस नंबर को एक्टिव करने के लिए, यानी उस अकाउंट नंबर को यूज़ करने के लिए यहाँ से उस ऑप्शन को यहाँ पे ऑन करना पड़ेगा आपको। शो अकाउंट नंबर पे एक दफ़ा टिक करके सेव बटन पे क्लिक कर देंगे हम लोग। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है कैटेगरीज, ट्रैकिंग क्लासेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। अगर आपके एक्सपेंसेस और सेल्स एक से ज़्यादा लोकेशन से जनरेट हो रहे होते हैं, यानी आपकी कंपनीज की मुख्तलिफ ब्रांचेज है या मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स है, तो उस वक्त हम ट्रैक क्लासेस और ट्रैक लोकेशन के ऑप्शन को यूज़ करते हैं। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है ऑटोमेशन का। इसमें देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन जो है वो आपके काम के हैं। पहला जो है ऑटोमेटिकली इनवॉइस अनबिल्ड एक्टिविटी, यानी कुछ इनवॉइसेस ऐसी होती है जो कि आपके कस्टमर्स या सप्लायर्स को वो मंथली बेसिस पे जाननी होती है हर हाल में। सप्लायर से तो बिल्स आते हैं हमारे पास, यानी आप जो मंथली बिलिंग करते हो अगर उसका एक ऑटोमेटिक बिल जनरेट हो जाए तो हम यहाँ से इस सेटिंग को यूज़ करेंगे। इस ऑप्शन को अगर मैं ऑन कर देता हूँ यहाँ पे, इसके बाद ड्रॉप डाउन पे लिस्ट पे क्लिक करूँगा मैं, उसके चाहिए होगा हमें सेकंड ऑप्शन है, जब आपका ऑटोमेटिक बिल बन जाएगा तो हमें Quickbooks online की तरफ से, software की तरफ से इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। थर्ड हमारा ऑप्शन है मुझे रिमाइंड करवा दिया जाएगा। फिलहाल मैं थर्ड ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ मैं, और शेड्यूल में मैं यहाँ पे मंथ को सिलेक्ट करूँगा, डेट सिलेक्ट कर लूँगा, कोई भी फर्स्ट डेट, और यहाँ से मंडे को सिलेक्ट कर लूँगा और ये जो हमारा ऑटोमेटिक इनवॉइस का ऑप्शन है ये एक्टिव हो जाएगा। उसके बाद थर्ड ऑप्शन है ऑटोमेटिकली अप्लाई बिल्स पेमेंट, यानी कुछ बिल्स की ऐसी पेमेंट होती है जो कि आप मंथली बेस पे कर रहे होते हो। अगर हम यहाँ से इस ऑप्शन को एक्टिव कर देंगे तो ये आपके बैंक अकाउंट से जो पेमेंट्स है वो ऑटोमेटिक डिटेक्ट होके आपके सप्लायर के पास चली जाएगी। बस फिलहाल हम लैंग्वेज ऑप्शन पे आ जाते हैं। हम यहाँ से लैंग्वेज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, करेंसी को भी हम सिलेक्ट कर सकते हैं। होम जो करेंसी होगी, अगर आपकी पाकिस्तानी रुपीज़ है, फिलहाल पाकिस्तानी रुपीज़ Quickbooks जो ऑनलाइन है पाकिस्तान में यूज़ नहीं होता। यहाँ से यूएसए या दूसरी करेंसी को भी हम सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपनी इनवाइसेस में मल्टी करेंसी को यूज़ करना चाह रहे हैं तो यहाँ से इस ऑप्शन को एक्टिव कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है, ऑप्शन है अदर प्रेफरेंसेस। उसमें जो हमारे पास लेजर में, हमारे लेजर में डेट का जो फॉर्मेट होता है, यहाँ से हम डेट फॉर्मेट को सिलेक्ट कर सकते हैं। लेजर के अंदर जो हमारे पास अमाउंट्स होती है उसके फॉर्मेट्स को हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं कि अमाउंट्स की फॉर्मेट किस तरह का हो हमारे पास। अगर हम गलती से अपने चेक नंबर को डुप्लीकेट दो दफ़ा रिपीट कर देते अपने quickbooks online software में, तो हमारे पास यहाँ पे वार्निंग का ऑप्शन आ जाए कि आपने चेक नंबर जो है वो दो दफ़ा एंटर किया है। इसके अलावा यहाँ पे कोई इनवॉइस नंबर जो हो वो आप, आप टू टाइम्स उसका नंबर एंटर कर दे, या जनरल नंबर है उसको अगर आप टू टाइम्स अगर गलती से यूज़ कर देते हो तो यहाँ से इन्फॉर्म हो जाएगा। इसे तमाम ऑप्शन को यहाँ से मैं एक्टिव कर दूँगा। इसके अलावा अगर आप Quickbooks online को लॉगिन होके यूज़ नहीं कर रहे होगे तो वो ऑटोमेटिक लॉग आउट हो जाएगा software. तो कितनी देर बाद software लॉग आउट हो, उसमें तीन ऑप्शन अवेलेबल है, एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटे। तीन फिलहाल मैं वन आवर, वन आवर के बाद को सिलेक्ट करता हूँ और सेव बटन पे क्लिक कर दूँगा। इस तरह से हम अपनी Quickbooks online में सेटिंग्स कर सकते हैं जो कि बहुत ज़रूरी होती है। इसके अलावा Quickbooks online के अगर मज़ीद आपने लेक्चर्स देखने हो तो हमारी Quickbooks online की प्लेलिस्ट है, वहाँ पे से जाके आप देख सकते हैं।
अगर ये वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक करें, आगे शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके अलावा हम ऑनलाइन बुक कीपिंग की सर्विस वगैरह प्रोवाइड करते हैं। अगर किसी कंपनी ने ऑनलाइन बुक कीपिंग वगैरह करवानी है तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बुक कीपिंग सर्विस के लिए हमारे वेबसाइट को विजिट करें। कल हम नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। Thanks for watching.